वो हाँ, ये video इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, अगर आप पूरा पूरा देख लेंगे तो आपको पता चलेगा कि एज अ इन्वेस्टर जब हम मार्केट में आते हैं तो क्या-क्या गलतियाँ करते हैं। देखिए, सबसे खूब सारी गलतियाँ मैंने भी किया है और जब मैं गलतियाँ किया तो मेरे को रियलाइज़ हुआ कि हमें लोगों को ये बातें बताना चाहिए कि आप भी ये गलती ना करें। सबसे पहला गलती कि हम क्या कर लेते हैं, यूलिप प्लान में इन्वेस्ट करते हैं। देखिए, यूलिप में जो अब यूलिप होता क्या है, एक टाइप का mutual fund का प्लान होता है जिसमें क्या होता है कि लाइफ कवर भी होता है। अब सवाल ये है, जब टर्म इंश्योरेंस है तो यूलिप प्लान क्यों? अगर आप एक टर्म प्लान आपने ले लिया जो 600 पर मंथ आप देते हैं और उससे आपका 2 करोड़ का अगर आप ला, आपको लाइफ इंश्योरेंस मिल रहा है तो हम यूलिप लेंगे क्यों? यूलिप में आपको 20 लाख का 30 लाख का जो भी आप प्रीमियम पे करते होंगे, आपको मैच्योरिटी मिलता है और उस पर आपको लाइफ कवर मिल जाता है। तो जो लोग सोचते हैं कि मेरे को लाइफ इंश्योरेंस भी मिल जाए और हाँ मेरे को मैच्योरिटी भी मिल जाए और उसमें टर्म प्लान में पैसे आपके बर्बाद हो जाते हैं, तो आप गलत सोचते हैं। आज इस बात को बिल्कुल आप गांठ मान लीजिए कि यूलिप प्लान आप में आपको इन्वेस्ट करना ही नहीं है, क्योंकि देखिए यूलिप में क्या होता है, आपको इंटरेस्ट मिलेंगे फाइव टू सिक्स परसेंट मिलेंगे और mutual fund में आपको इंटरेस्ट मिलेंगे 12 से 16, 17, 20 परसेंट, इक्कीस परसेंट तक भी मिल सकते हैं। तो कितना ज़्यादा का डिफरेंस है। जो पैसे यहाँ आपके, आपको मैंने एक रूल भी बताया था ना, 72 का रूल। मान लीजिए कि मैं आपको 12 परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा हूँ, मेरा पैसे कितने साल में डबल होंगे? आपको क्या कर लेना है, 72 को ऊपर रखिए और 12 को नीचे रखिए, आप कैलकुलेट करेंगे 6 ईयर, मतलब 6 साल लगेंगे आपको पैसे को डबल होने के लिए। वैसे अगर, अगर हमें 6 परसेंट का इंटरेस्ट मिलता हो तो, तो 72 अपॉन सिक्स, बारह साल लग रहे हैं, वहाँ 12 साल लग रहे हैं, यहाँ 6 साल लग रहे हैं, जो कि मैंने एक बिल्कुल एक नॉर्मल रेट माना है 12। तो आपने कभी भी यूलिप प्लान में नहीं लेना है। आपको जो बताया जाए कि हाँ एक टर्म इंश्योरेंस, तो एक टर्म इंश्योरेंस ले लीजिए 2 करोड़ का, 1 करोड़ का, और एक आपको अच्छा सा हेल्थ इंश्योरेंस लेना है। हेल्थ इंश्योरेंस किस, किस कंपनी का लें, हम उसका एनालिसिस आने वाले video में करेंगे। आप उसको आराम से एक रेशनल इन्वेस्टर की तरह आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। अब एक बात करेंगे कि आखिर हमें कितना mutual fund company में इन्वेस्ट करना चाहिए। इसका आंसर भी है 1 या 2। मैंने खुद 2 या 3 में इन्वेस्ट कर रखा है, उसमें भी एक में मेरा जो कॉर्पस है सबसे ज़्यादा पैसा एक में इन्वेस्टेड है, फिर थोड़ा सा किसी और में, फिर थर्ड में थोड़ा सा ज़्यादा है। और मोस्टली हमें इन्वेस्ट करना चाहिए लार्ज कैप जो कंपनियां होती हैं जिसमें कि फ्लक्चुएट, जिसमें वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम होती है और हम लॉन्ग टर्म तक पैसे उसमें डबल ट्रिपल कर सकते हैं। तो ये भी सीख मिलता है कि हमेशा अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बैटिंग कर रहे हैं तो आप हमेशा लार्ज कैप कंपनियाँ हैं सुनिए। लार्ज कैप कंपनियाँ होती क्या हैं हम सबको पता है, जिनका मार्केट कैप सबसे ज़्यादा हो। निफ्टी में जो टॉप फिफ्टी कंपनियाँ हो गई, सेंसेक्स में जो टॉप थर्टी कंपनियाँ हो गई, ये सारे के सारे लार्ज कैप में आते हैं। होता क्या है, वेल नोन कंपनियाँ होती हैं। वोल्टिलिटी इनमें प्राइस का डिफरेंस थोड़ा सा मैं मैक्सिमम बीस परसेंट ऊपर या बीस परसेंट नीचे हो सकता है। अगर आप मिड कैप में करेंगे, स्मॉल मिड कैप में करेंगे, कल है हंड्रेड, आज हो जाएगा ट्वेंटी, आप बोलेंगे तो गैम्बलिंग है, तो ये सब बिल्कुल नहीं करना है। अब अगला इसमें आते हैं कि क्या stocks में जाना चाहिए। stocks में बिल्कुल जाना चाहिए। कब जाना चाहिए? अगर आप यंग हैं, थर्टी के बिलो हैं, आप स्किल्स सीखिए, उसके लिए ऑलरेडी प्लेलिस्ट में हम लोगों ने कोर्सेज बना रखे हैं, सारे के सारे कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। लोग यूट्यूब पे आके सब्सक्रिप्शन बेचते हैं। मैं वैसा बंदा हूं कि मैं खुद प्रमोट करता हूं कि सारे कोर्सेज फ्री में कीजिए और इस video को शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों को भी फ़ायदा मिले without much investment of the money. अच्छी चीज़ क्या है जो हमें और इसके अलावा भी करना चाहिए, आपको पता है जब आप बैंक में जाएंगे तो एक मोड होता है, उसको बोलते हैं ऑटो स्वीप मोड। आप अपने बैंकर को बोलिएगा कि आप मेरे अकाउंट में ऑटो स्वीप मोड ऑन कर दो। क्या होगा फ़ायदा इससे? आपको मिलेगा एफडी का रिटर्न बिना एफडी कराए हुए। आप चौंक गए ना? हाँ जी हाँ, एक ऑप्शन होता है ऑटो स्वीप का मतलब हो गया कि अगर आपके अकाउंट में मान लीजिए कि ट्वेंटी थाउजेंड उनका पर मंथ आपको मैनेज करना कंपलसरी है, जो भी आप अकाउंट खुलवाएंगे डेटा वेरी करते रहेगा bank to bank, person to person. तो जैसे मान लीजिए कोई बंदा ए है, उसका टेन थाउजेंड उसको मेंटेन करना होगा। अगर उसके अकाउंट में किसी मंथ में अगर एटी थाउजेंड रुपीज़ है तो सेवेंटी थाउजेंड का वो एफडी हो जाएगी। जो एफडी जो मिनिमम जिस जितने दिन तक वो रखेंगे वो पैसा ऑटोमेटिक वो एफडी के रिटर्न पे मिलेगा। तो ये भी एक जादू है ना कि आपने एफडी कराया ही नहीं और आपको एफडी का रिटर्न मिल रहा है। तो इसीलिए इस video को शेयर भी कीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी ऑटो स्वीप का मतलब पता चले। हमने डिस्कस किया कि mutual fund कितने लेने चाहिए, मैक्सिमम तीन, अपने अकॉर्डिंग आप रिस्क अपना देख लीजिएगा। गोल और अगर आपका फिक्स है तो डायरेक्ट आपको mutual fund में ही जाना चाहिए। अच्छा, जो भी पैसा बचता है उससे आपको क्या करना पड़ेगा, स्किल सीख लीजिए। आपको पता है कि जो कोविड हुआ था नाइनटीन में, खूब सारे ऐसे मेरे दोस्त हैं शायद, या आप लोग भी, आप लोग भी होंगे या आप लोग में से आप किसी को जानते भी होंगे, खूब सारे लोगों ने अपना जो वेल्थ है, कॉर्पस है, ट्रिपल टाइम फोर टाइम्स कर लिया था। ऐसे भी लोग मैं जानता हूँ जिन्होंने फाइव हंड्रेड भी किया था और खूब लोगों ने हमारा भी मतलब इंटरेस्ट इतना अच्छा आया कि वो बता डिस्क्लोज तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ बिल्कुल मतलब भाई बिल्कुल मक्खन की तरह बिल्कुल सॉलिड इंटरेस्ट मिला, आदमी बिल्कुल खुश हो गया। तो बोलने का मतलब ये भी हम कर सकते हैं कि स्टॉक सीखिए और इन्वेस्ट कीजिए और दूसरों को भी सिखाइए, क्योंकि ज्ञान जितना आप बांटेंगे उतना बढ़ेगा और पैसा जितना आप दान करेंगे उतना पैसा भी बढ़ता है। दोनों बातों को बिल्कुल गांठ बांध कर आप याद कर लीजिएगा, ये दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं लाइफ के। चलिए आते हैं टॉपिक पे, थोड़ा सा टॉपिक के अवे वाला दो टॉपिक मैंने आपको बताया।
तो ये जब तीन चीज़ें आपने कर ली तो लास्टली आपको बिल्कुल समराइज़ कर देना है कि हेल्थ प्लान, टर्म प्लान ये नहीं लेना है, ऑटो स्वीप मोड ऑन करना है और कुछ बेस्ट कैसे सेलेक्ट करते हैं mutual fund. ऑलरेडी मैंने video बना चुके हैं कि अल्फ़ा रेट रे, उसका जो अल्फ़ा की वैल्यू बिल्कुल मैक्सिमम होना चाहिए, बीटा और स्टैंडर्ड डेविएशन बिल्कुल कम होना चाहिए और हम देखेंगे उसका पास्ट हिस्ट्री सेवन ईयर का, कौन उनके फंड मैनेजर हैं, जिस कंपनी में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कितने कॉर्पस इकट्ठा करती है। ये जब पैरामीटर आप देख लेंगे तो आपको खुद ब खुद कॉन्फिडेंस मिलेगा और आपके पास एक मिलेगा सबसे ज़्यादा एडवांटेज कि आपको कोई टोपी नहीं बना सकता। टोपी का मतलब आप समझ गए ना कि कोई आपको कोई ऐसा वैसा पॉलिसी आपको नहीं बेच सकता, कोई आपको ज़्यादा गुमराह नहीं कर सकता है। आपको पता है जितने भी लोग आजकल आ रहे हैं वो कोई ना कोई कुछ बेचना चाहते हैं। अगर आजकल कोई यूट्यूब पे भी कुछ डाल रहा है या फेसबुक पे डाल रहा है, इंस्टाग्राम पे डाल रहा है, तो इनडायरेक्टली अपना कंटेंट बिक्री करेगा आज या कल। तो हो सकता है कुछ लोग ऐसा ना करें, कुछ लोग आए और एजुकेशन पर्पज़ से ही आए, अवेयरनेस के कारण ही आए। तो ये सिलसिला ऐसे जारी रहेगा। हमने stocks के video कैसे उसको बैलेंस शीट हम चेक करते हैं, क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं, mutual fund कैसे सेलेक्ट करना चाहिए, अपना डीमैट अकाउंट हमें कैसे खोलना चाहिए, क्या, क्या खोलने जब खोलते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ऑलरेडी मेंशन कर दिया मैंने खूब सारे video में कि आपको लगेगा एक आधार कार्ड और आधार कार्ड से लिंक किया हुआ नंबर, ताकि आप ई के वाई सी या सी के Y C know your customer आप जान सकें। और एक जगह अगर आपने के वाई सी करवा लिया तो आपको बार बार के वाई सी करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपने stocks में करवा लिया तो mutual fund में भी वैलिड है, mutual fund में करा लिया तो stocks में भी वैलिड है। तो ये उसका सबसे बड़ा व्हाट वी कॉल एडवांटेज होता है। टाइम आपका कम लगेगा। और फिर ऐसे कर कर के आगे वाले सीरीज में हम डिस्कस करेंगे कि आखिर में टैक्स कितना परसेंट देना पड़ता है। और ये थोड़ा सा ओवरऑल टॉपिक चल रहा है, हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू एक प्रॉपर कोर्स भी जो है बिल्कुल मैं बना भी रहा हूँ जब भी मेरे को टाइम मिलता है, और मैं उसको अपलोड करूँगा ताकि आप लोग इसको देखते रहें और सीखते रहें। ये गुजारिश है जब आप यहाँ तक आ गए हैं कि आप हमेशा जब भी video देखते हैं तो मैं हमेशा फोकस करता हूँ कि आपको कंटेंट दूँ। कंटेंट का मतलब आपको बिल्कुल जागरूक हो जाऊँ। देखिए मैंने इन्वेस्टमेंट किया है, कुछ कमाया भी है, कुछ स्टार्टिंग में कुछ लॉसेस भी हुए थे, लेकिन मैं इसलिए कभी लॉस बुक नहीं किया, मैं उसको हमेशा एवरेज कर देता था। हो सकती थी मेरी नादानी हो या हो सकती है कि मुझे लॉस पसंद नहीं हो, तो हर बंदा अपने अकॉर्डिंग काम को करता है। लेकिन देखिए मैं एवरेज इसलिए कर पाता था क्योंकि उस टाइम मेरी एक्टिव इनकम या अभी भी अच्छी है, तो उस टाइम मैं एवरेज कर देता था और मैं उसको आज तक हमेशा मेरे को ग्रीन देखना ही अच्छा लगा कि रेड नहीं, रेड का मतलब लॉसेस और लॉसेस का मतलब था इनिशियली में, लेकिन मैं एवरेज कर करके ग्रीन में उसको कन्वर्ट कर दिया stocks में भी, क्योंकि वो मेरा मिस्टेक्स था। अगर किसी के पास पैसा ना हो तो वो एवरेज कैसे करेगा।
उसका हो जाएगा नुकसान। मतलब क्या है कि आपको प्रॉपर कंपनी एनालिसिस बिल्कुल मस्ट है, ये आपको सीखना है। मैं ये आपके लिए ऑप्शन नहीं देख रहा हूँ कि आप कर सकते हैं, मैं बोलूँगा कि आप कीजिए और नोट्स बनाइए, जो भी डाउट्स वगैरह है कमेंट्स में आप लिखिए, आपका रिप्लाई मैं दूंगा या हमारे टीम के कोई ना कोई मेंबर जो भी अवेलेबल होंगे वो बिल्कुल देंगे। हम लोग आपको जागरूक करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। जब भी मौका मिलता है, अपने काम से छुटकारा जब भी टाइम मिलता है, हम ये video बनाते हैं और आप सबके लिए अपलोड करते हैं। तो आपके लिए एक रिक्वेस्ट है, इस video को शेयर कीजिए ताकि हम लोगों को मिले मोटिवेशन। आपको लगा कि हम लोग कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, आपकी लाइफ में कुछ अवेयरनेस फैला रहे हैं, तो उसके लिए आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much, stay blessed, take care.